स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। Chhattisgarh professional examination board Raipur की तरफ से ITI में टीचर्स यानी इंस्ट्रक्टर या ट्रेनिंग ऑफिसर जिसे आप कहते हैं, उनकी यहाँ पे वैकेंसी आ चुकी है। अलग अलग ट्रेड में यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई और ये परमानेंट जॉब होगी आपकी 2023 की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Official Website है, इसका लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। इससे आप जाके डिटेल notification या जो न्यूज़पेपर में एडवर्टीज़मेंट निकला था उन दोनों को आप डाउनलोड कर सकते हैं। सभी ट्रेड का आपको यहाँ पे सिलेबस भी मिल जाएगा, जो आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा उसका। इस पर एक सेपरेट वीडियो हम आपके लिए बना देंगे। फिलहाल के लिए हम लोग देखेंगे जो डिटेल notification है, कौन कौन से कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं जो विभिन्न पद यहाँ पे निकाले गए हैं प्रशिक्षण अधिकारियों के। ITI pass out, diploma pass out व ग्रेजुएट कैंडिडेट्स के लिए बहुत ही सुनहरा मौका है और सभी के लिए जो एलिजिबिलिटी कंडीशन है, योग्यता है, उसको थोड़ा सा डिफरेंट किया गया है। तो अगर आप भी ITI में टीचिंग की वैकेंसी देख रहे हैं तो आपके लिए एक अच्छा मौका है। आइए देखेंगे डिटेल notification. उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, tech study ITI चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, जिससे आपको सभी तरह की जॉब की अपडेट, अप्रेंटिस की अपडेट व पढ़ाई की वीडियोज हमेशा मिलती रहेंगी। साथ में आप हमारे साथ टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं, tech study ITI चैनल पे। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दी है, अट्ठारह हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़िए साथ में, वहाँ पे आप सभी तरह का notification भी प्राप्त कर पाएंगे। तो यहाँ पे ये है इसका एक जो न्यूज़पेपर में एडवर्टीज़मेंट आया था, आप सबने देखा होगा। अलग अलग ट्रेड में वैकेंसी देखिए, आई सी टी एस एम में है, इलेक्ट्रीशियन में इक्यावन पोस्ट है, कोपा की छियासी पोस्ट है, कारपेंटर की दो, टर्नर की छः है, ड्राइवर कम मैकेनिक की छः है। तो यहाँ पे आपको क्या ना एलिजिबिलिटी में योग्यता नहीं दिया गया था किस पोस्ट के लिए क्या मांगा गया है। ये एक शॉर्ट notification था, टोटल तीन सौ छाछठ पोस्ट थी, जिसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी थी वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस की बहत्तर या तो उससे भी ज़्यादा है, कोपा में छियासी पोस्ट है। तो आइए इसका हम लोग देखेंगे डिटेल notification, जो कि आठ मई को जारी भी किया जा चुका है और इसके फॉर्म भी भरे जा रहे हैं। फॉर्म भरने का आपको एक सेपरेट वीडियो मिल जाएगा, अगर आप एलिजिबल होते हैं तो आप एक बार कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे यह है इसका एक डिटेल notification जो कि जारी किया गया छत्तीसगढ़ की तरफ से। इसमें आप देख सकते हैं राज्य की शासकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थाओं में प्रशिक्षण अधिकारियों के विभिन्न जो रिक्त पद हैं उन्हें यहाँ पे पूरा किया जाना है। उसी के लिए यहाँ पे जो सेवा नियमावली निकाली गई थी ना दो हज़ार चौदह की, फिर उसे दो हज़ार उन्नीस में संशोधित किया गया, उसी के आधार पे इसको निकाला गया है। इसमें एक आपको चीज़ देखने को मिलेगी, जो सी I T S है, जिसे सी टी आई कहते हैं, वो अनिवार्य है या नहीं, उसके बारे में भी यहाँ पे बात करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले अगर आप देखें यहाँ पे पदों की संख्या वही है जो वहाँ दी गई थी, जैसे आई सी टी एस एम की देखिए टोटल यहाँ पे एक पोस्ट है सिर्फ। ठीक है, देन इलेक्ट्रीशियन की इक्यावन है, कोपा में आप देखेंगे छियासी पोस्ट है, कैटेगरी वाइज आप अलग अलग पोस्ट देख सकते हैं। इस तरह से टोटल जो है यहाँ पे तेईस तरह की वैकेंसी निकाली गई। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल की भी है तीन पोस्ट है, तीन सौ छाछठ पद टोटल यहाँ पे निकाले गए हैं। अब इसमें कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिन्हें आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। सबसे पहला एक प्रॉब्लम यह है कि ऑल इंडिया कैंडिडेट इसमें फॉर्म जो है फिलअप नहीं कर सकते। ठीक है, इसमें सिर्फ छत्तीसगढ़ के कैंडिडेट के लिए वैकेंसी निकाली गई। ये थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम होता है कुछ स्टेट में, जनरली आप यूपी वगैरह में देखते हैं तो सभी यहाँ पे जो है फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। जैसे यहाँ देखिए लिखा ना, आवेदक को छत्तीसगढ़ का मूल या अस्थायी निवासी होना अनिवार्य है, इस हेतु आपको निवास प्रमाण पत्र भी प्रस्तुत करना होगा। तो ये थोड़ा सा यहाँ पे छत्तीसगढ़ के अगर आप कैंडिडेट छत्तीसगढ़ से आप बिलोंग करते हैं तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, जिससे आप सबके लिए हम यहाँ पे डिटेल्ड वीडियो जो है सिलेबस का और फॉर्म भरने का भी ला सकें। तो कमेंट सेक्शन में एक बार बता दीजिएगा आप छत्तीसगढ़ से बिलोंग करते हैं एंड आप यहाँ पे फॉर्म भरने जा रहे हैं। योग्यता सभी लोग देख लीजिएगा। देखिए वीडियो पूरा देखने का पर्पज होता है, योग्यता आप देख लीजिए, जिससे आप इसी हिसाब से अपनी योग्यता बना के रखें। आने वाले टाइम में आपके स्टेट में या सेंट्रली वैकेंसी NSTIs में भी आ सकती हैं, तो आप उसमें एलिजिबल हो पाएंगे। जैसे अगर ICTSM की बात करें यहाँ पे ट्रेड की, तो आपने टेंथ पास किया हो, ठीक है, या पुरानी पद्धति से आपने ग्यारहवीं पास की हो, संबंधित ट्रेड में आपके पास ITI या अप्रेंटिसशिप हो, ठीक है, या आपने, ठीक है, क्या किया हो, Diploma किसमें, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर साइंस, इसमें अगर किया हो, बीटेक या Diploma, ठीक है, उपाधि या पत्रोपाधि जिसे कहते हैं, तब भी आप इसमें एलिजिबल हैं। बट एक्सपीरियंस की यहाँ बात करेंगे, निर्धारित प्रारूप पे आपको एक अनुभव प्रमाण पत्र देना होगा, जिसमें जो उपाधिधारी यानी डिग्री होल्डर्स हैं, बीटेक वाले कैंडिडेट हैं, उन्हें एक साल का अनुभव होना चाहिए। पत्रोपाधि जो यहाँ पे हैं उनका यहाँ पे दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, और जो ITI के कैंडिडेट हैं उनका यहाँ पे तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है, शैक्षणिक अनुभव यानी पढ़ाने का अनुभव जो है होना चाहिए यहाँ पे। अधिमान, अब यहाँ पे आता है अधिमान, ठीक है, ये मैंडेटरी नहीं है, ये सब क्या था, इसेंशियल था, ये अधिमानीय रहता है। अधिमानी मतलब होता है अगर आपके पास होगी तो आपको दस अंक अतिरिक्त दिया जाएगा। ये क्या योग्यता है, ये है आपका ATI, CTI, NVTI या RVTI या ITOT, ठीक है, ITOT जिसे कहते हैं, ऐसे संस्थानों से आपने CITS का जो सर्टिफिकेट है वो प्राप्त किया हो तो आपको यहाँ पे 10 नंबर अतिरिक्त दिया जाएगा। अगर नहीं है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ये 10 नंबर आपको नहीं मिलेगा, आप अगर मेरिट में आते हैं तो भी आप जो है सेलेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे CTI को मैंडेटरी नहीं रखा गया, अधिमानी योग्यता रखा गया है, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ वाले छात्र स्पेशली। तो इसी तरह से सभी का एक्सपीरियंस है, ठीक है। इलेक्ट्रीशियन में इलेक्ट्रीशियन में ITI होना चाहिए, या आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में Diploma या बीटेक किया हो तो आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। कोपा में आपके पास कोपा से ITI होना चाहिए, या BCA, PGDCA ये सब भी आपके पास है तो भी आप जो है इसे यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस का क्राइटेरिया वही रहेगा। कारपेंटर के केस में कारपेंटर में ITI होना चाहिए, या मैकेनिकल या प्रोडक्शन मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग में आपके पास डिग्री या Diploma हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह से टर्नर है, तो ये notification हम आपको टेलीग्राम चैनल पे दे देंगे, आप लोग जुड़ जाइए वहाँ पे, जिससे आप इसका PDF download करके आसानी से पढ़ सकें। तो इस तरह से आप लोग एक बार चेकआउट कर लीजिएगा कंप्लीट अपने ट्रेड के अकॉर्डिंग किस ट्रेड में आप एलिजिबल होते हैं, और उसमें आप लोगों को ऑनलाइन फॉर्म भरने का जो वीडियो मिल जाएगा उससे आप आसानी से ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे।
वर्कशॉप कैलकुलेशन के केस में अगर बात करें तो आपके पास या तो ITI होना चाहिए, ठीक है, या आपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आपने Diploma या डिग्री किया हो तो आप फॉर्म जो है फिलअप कर सकते हैं यहाँ पे भी, ठीक है। वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस की जो पोस्ट है इस पर भी आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे रोडा वगैरह होती है ना जो ट्रेड, उसमें आप यहाँ पे करते हैं सीटीआई। वायरमैन के केस में आपके पास वायरमैन में होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में अगर डिग्री Diploma है तो भी आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। इस तरीके से आप लोग सभी जो ट्रेड है यहाँ पे उसका एक बार नोटिस आप लोग देख लीजिएगा। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में जो मांगा जाता है इसमें बीबीए मांगा जाता है, स्नातक उपाधि, वही कैंडिडेट भर सकते हैं। इसमें ITI pass out candidates form नहीं फिलअप कर सकते। सेवा श्रेणी की बात करें तो लेवल थ्री की जॉब होगी आपकी। पे मैट्रिक्स आपका लेवल एट यानी पैंतीस चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ होगा। तो आपकी सैलरी बहुत अच्छी रहने वाली, लेकिन आपका तीन साल का यहाँ पे प्रोबेशन यानी परीक्षा अवधि होगी। पहले साल आपको जो न्यूनतम वेतन उसका सत्तर परसेंट दिया जाएगा, दूसरे साल अस्सी परसेंट, तीसरे साल नब्बे परसेंट और चौथे साल से आपको जो है पूरा वेतन जो है वो मिलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। परमानेंट जॉब है, किसी तरह की ये जो है संविदा की ऐसी जॉब नहीं है। अब बात कर लेते हैं निर्धारित आयु सीमा की। तो आयु सीमा की बात करें तो 18 से लेकर 40 वर्ष तक जो है आयु सीमा यहाँ पे रखी गई है। एंड जो आपको कैटेगरी वाइज छत्तीसगढ़ के अकॉर्डिंग छूट होती है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, ठीक है। मैक्सिमम एज 45 से ऊपर नहीं हो सकती, ये यहाँ पे लिखी गई है। भले आपको छूट कितनी मिले बट 45 साल से ज़्यादा की छूट जो है किसी को भी नहीं दी जाएगी। यहाँ देख लीजिए, सभी छूटों को मिला के मैक्सिमम जो 45 वर्ष से अधिक आयु नहीं होनी चाहिए, मैक्सिमम जो भी आपका रहे, ठीक है। तो इस चीज़ का भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। आयु की गणना आपकी एक जनवरी 2023 से की जाएगी, उसी के अकॉर्डिंग आपका 18 और जो एज है 40 वो पूरा होना चाहिए। जाति प्रमाण पत्र आप देंगे तभी आपको आरक्षण मिलेगा, तो आप जो छत्तीसगढ़ स्टेट का जाति प्रमाण पत्र है वो आपके पास होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा चयन प्रक्रिया की बात करें तो चयन प्रक्रिया के लिए आपकी परीक्षा आयोजित की जाएगी, ठीक है। उस परीक्षा के आधार पर आपकी मेरिट लिस्ट जो है वो तैयार की जाएगी, ठीक है, जो आप प्राप्तांक उसमें पाएंगे एंड उसके बेसिस पे फिर आपका फाइनल यहाँ पे जो है ऑनलाइन एग्ज़ाम होने के बाद जो है आपका फाइनल सिलेक्शन फिर होगा। इंटरव्यू इसमें नहीं रखा गया, बस आपको medical fitness certificate, police verification, document verification ये करने के बाद आप फाइनल जो है यहाँ पे ज्वाइनिंग कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे कंप्लीट डिटेल है। अनुभव प्रमाण पत्र का ये प्रारूप है, जारी करने वाली संस्था का नाम, पता, ईमेल सब होना चाहिए। इसी फॉर्मेट पे सभी को एक्सपीरियंस लेटर अपना जो है बनवाना है यहाँ पे, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। एंड ये कंप्लीट notification आप लोग एक बार रीड जरूर कीजिएगा, टेलीग्राम से डाउनलोड करके या Official Website से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक हमने सभी की डिस्क्रिप्शन में दे दी है। एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, जिससे आपको सभी तरह के अपडेट और इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thank you, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगले अपडेट के साथ अगले वीडियो में।